हलो फ्रेंज कैसे हैं आप मैं प्रिंसी कशब हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही स्पेशल है और इस टॉपिक को हम सबको सबजने की बहुत जरूरत है आपके साथ अक्सर ऐसा हुआ होगा कि आप खाने के लिए कहीं होटल या रस्ट जाएगा और आप अपना ओर्डर फुल कॉन्फिडेंस और इंग्लिश में देऊगे सबसे पहले तो आप यह जान लो कि अगर हम किसी रेस्टरोंट में खाना खाने जाते हैं तो हम कस्टमर हैं और कस्टमर की वैल्यू हमेशा सेलर से जाधा होती है सबसे पहले जब भी आ आपसे यही बोलेगा वेल्कम सर फ्लीज हाव सीच तो आपको इसका पॉलाइटली आंसर करना है थाइंक यू जैसे ही आप बैठोगे तो वेटर आपसे ओर्डर लेने आएगा और उसमें वो आपसे पूछेगा 70% लोग यही पर कनफ्यूज हो जाते हैं और दो मिनट सोच कर अपनी मदट रंग में ओर्डर देना शुरू कर देते हैं इसका मतलब है कि वो आपसे ओर्डर लेना चाहता है आप उसका रिप्लाई कुछ इस तरह कर सकते हैं यानि आप मुझे मेंई काज और पानी का ग्लास लाके दे सकते हो इसके बाद वेटर यही कहेगा शुर। जब मेन्यू का आज आपके पास आ जाए तब आप उसे पढ़कर वेटर से पूछ सकते हैं कुछू प्लीज टेल मी फेमस डिश ओफ यूर रेस्टोरेंट दोस्तो इसका मतलब है आपके रेस्टोरेंट में सबसे स्पेशल यानि सबसे अच्छी डिश कौन सी है जी हाँ सर क्या आप शाकाहारी पसंद करेंगे या मासाहारी वेजिटेरियन उसके बाद वेटर आपको डिश बताएगा आपको वो डिश पसंद आए तो आप कुछ इस प्रकार बोलकर औरर कर सकते हैं ओके देन आल हैव शाही पनीर विट तंदूरी नान बेवरेज का मतलब होता है कोई भी ड्रिंग यानि उसमें एक कोल्ड ड्रिंग भी आ सकती है कोल्ड कॉफी, ची, मतलब कोई भी लिक्वर्ड फॉर्म की चीज जिसको बेवरेज कहते हैं तो जब भी वेटर ये कॉशन पुछे, कन्फ्यूज मत होना येस, वन कोक ओके सर आपके खाना खाने के बाद वेटर अगर आपसे पूछे अब दोस्तों एक और कन्फ्यूजिंग वर्ड आ गया दोस्तों डिजट का मतलब होता है मिठाई मतलब वो आपसे कुछ मीठा खाने के लिए पूछ रहा है आप इसमें कुछ मीठे में ओर्डर कर सकते हैं और लास्ट में बिल मांगते समय वेटर से कुछ इस प्रकार बोलें प्लिस ब्रिंग मी दबिल बिल देने के बाद आप गुजबाई, थैंक यू कहकर अलविदा कह सकते हैं तो बस आज के लिए इतना ही अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा और सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों हमें कॉमेंट करके भी जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपने इससे क्या नया सीखा अभी के लिए लेती हूँ अलविदा सीखते रहो बढ़ते रहो